पर्विदे पह्तक्तिल त्रव प्रेट में better इस अभी किक्विघ चाहरों तो आप्ड काहरों स्अप्ली नो मोन प्रपल्ले में यह प्रप्रोब्ल्म को अपना चाहरों 1.5 यह प्रट्रेसित में आप लिए प्राइब दिशताद भगा पस साबुर्ड प्रोब्लेम दिले लिया है यह आप लिला इनफॉर्मेशन वारूँ वेरेबल यूज करना रहोता अपन प्रॉपर वेरेबल यूजू गरूंड एक्वेशन फॉर्म करना अनीक्वेशन फॉर of twice the smaller number and thrice the greater number is 19, find the numbers, मन्ज़ेच दोन नम्बर दिलेले, एक greater आसे लेक स्मॉलर, तेन मदला difference, deeper मन्ज़े फरक, differ by 3, दोगान मदला फरक किते आए 3, आनि, if we twice the smaller number and thrice the greater number, आनि तेन्ची सम किली तथी किते 19, तर ते आउरों आपलेला ते equation फॉर्म करून, ते नम्बर शोदाई चाहे, तर मी greater number ला x आनि smaller number ला y मानतु कारण के मला महें इतना एकुन ते number आहे ते, ते साथी मांग आता ही तो आपन ते solve करू, फर्स्टर, फर्स्ट एक्जम्पल आहे, suppose the greater number is, the greater number is x and the smaller number is y, y, आसदर मानूंग इतला अपन, तर यावरों by first condition आप लकाली ते इन बर, by first condition, first condition आप लेला, already महें ते आहे, first line मद दिलेलिया हे, two number deeper by three, मैंजे ते आदोगन मदला फरक किते आहे, three, मैंजे greater number मदला smaller number सब्ट्रेक के ला तका यानार, 3, x minus y equal to 3, यादोगन मदला फरक किते आप लेला नंबर, first, त्यानंतरा आता second condition, by second condition, second condition पन खुप सोप्या हे, the sum of twice the smaller number, twice the smaller number मैंजे, smaller number चीडबल, मैंजे चाहे, 2y, या मदे add का रहे चाहे, sum का रहे चाहे, कोना ची, thrice the greater number, thrice the greater number मैंजे, 3x equal to 19, 19 त्या दोगन ची संदी लिलिया हे, 19 या और उना प्ला equation number second में आला, या दोन equation कड़नी टपाईला, तर काई लक्षा देता हे, तर या मदे एक सानी या दोगन ची वेरेबल सेम नाही, मी मला जर elimination में तरने solve कराई जासेलता, माला ता मी elimination में तरने जाता हे, equation 1 by 3 काटू 2 equation 1 ला 2 ने multiply के लगन तर काई बेटल वी गेट बगा, काई दी सेल 2 इंटू X 2X माइनस 2 इंटू Y 2Y equal to 2 इंटू 3 काई नार 6, इक्वेशन नंबर 3rd, second equation आनी third equation दर पाई लापन, तर काई लग्षा देता हे, आता ही तो Y चो कोई पिशन्ट सेम धालेला दिस तो अपलेला, त्या साथी, आनी दो गन अपन वेग वेगरे साइनास लेम होते हाँ दो गन चे एडिंग करतो, addition, adding, equation, second and third, बंजज काई दी सेली तो सांगा, 3X plus 2Y equal to 19, त्या मदे add कराई चाहे, 2X minus 2Y equal to 6, या दो गन चे एडिंशन जर की दी, तर 3X plus 2X का अनार 5X, 2Y ला 2Y, कैंसल का रंकी दो गन वेग वेगरे साइना है, equal to nr 19 plus 6, 25, हा 5 multiply आहे, त्या साइड लागे लेवर्टी वाइड, X equal to 25 upon 5, मंजज काई दी सेली बागा, X equal to 5, X ची value आली, आता ही value जी आहे, X ची, मी equation number, put X equal to 5, in equation first, equation first मदे दर put के लिए, equation first का आया है, X minus Y equal to 3, यहां मदे put कर थो, X minus Y equal to 3, मंजज का है, 5 minus Y equal to 3, हाँ minus Y त्या साइड लागे लेवर्ट प्लस, हाँ plus 3 या साइड लाले लेवर्ट, 5 minus 3 equal to Y, therefore, Y equal to 2, मला दोनी नंबर में उन गे ले, therefore, the greater number is, 5, and smaller number is, 3, का 2, smaller number is, 2, अपनी आप पद्दती ने सॉल के लो, बगा, the greater number X मानला, smaller number Y मानला, त्यान अंतर, first condition वरुन equation आला, X minus Y equal to 3, and, first condition वरुन equation आला, X minus Y equal to 3, त्यान अंतर, second condition वरुन equation आला, 3X plus 2Y equal to 19, या मदे coefficient सेम करूंगे, तले, first equation ला, 2 ने multiply के लेवर, 2X minus 2Y equal to 6, आला, आनी या दोगान मदे Y चो coefficient सेम आहे, आनी दोगान ना वेग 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 रे साइनास लाम हो, त्या दोगान चे addition के लिए, addition के लेन अंतर, 2Y ला, 2Y cancels, 3X plus 2X equal to 5X, 19 plus 6 equal to 25, 5 minus Y equal to 3, हा, minus Y त्या साइड लागे लाए, और plus, हा, plus 3 या साइड लाए, और minus, त्या वरण Y 20 में आली 2, therefore, the greater number is 5, and the smaller number is 2, आता आपला second example भाई चाहे, second example भगा का दिले ले आपला, complete the following, आता ही तर यक activity दिले ले ले आहे, या मदे एक rectangle दिला, आयम रेक्टेंगल आनि या आपोजिट साइड दिश्टाइज अपला, आपोजिट साइड पागा का या है, 2X प्लस Y प्लस 8, या चापोजिट साइड 4X माईनस Y, या दोनी पन आपोजिट साइड का शास्तिली एक्वाल करण की, opposite sides of rectangle are congruent त्यानंतर 2y आनि x plus y या दोगंची value से मासेल या अरून आपलेला हे दोन equation form कराईचा है तानि या अरून find value of x and y x आनि y च value find out करून त्यानंतर perimeter आनि area काड़ाईचा या rectangle perimeter आनि area चा फोर्मिल आपलेल माईची आहे rectangle अरून आपलेला त्या वैल्यू find out कराईची आहे या सट्या तामी त्या एक्वेशन बगूत फर्स्टर मी तो rectangle ड्रॉक करूंगे तो बगाते तामी एक rectangle ड्रॉकेला त्या rectangle ची महीती लिए उनगे तली जी आपलेला question मत दिलेले आहे 2x प्लस y प्लस 8 आनि तेचे आपोजिट साइड 4x माइनस y तो सब्सक्राइची तो ब्रीड 2y आनि x प्लस 4 या औरून length length value का या सेल 2x प्लस y प्लस 8 इक्वल टू 4x माइनस y कारण क्या आपोजिट साइड सॉपर एक्टेंगल आर कॉंगूरून तो औरून हे दोनी equation compare के ले दोनी compare के ले 2x प्लस y प्लस 8 इक्वल टू 4x माइनस y या औरून आता या दोगंची में साइड बदल तो दोगं प्लस आहे 2x आनि प्लस y हे दोनी प्लस आहे तेचा साइड लगे ले वर माइनस हाँ 8 आहे तसाज राहिल 8 equal to 4x माइनस y आहे तसाज आनि हां 2x देचा साइड लगे ले वर माइनस तसाज प्लस y देचा साइड लगे ले वर माइनस काई दी सेल 4x माइनस 2x इक्वल टू काई आर 2x आनि – y माइनस y काई आर – 2y कारण की दोगं ना सेम साइन आहे लें हो रोर टेक वोल घेतल त्याहर वरून 2y एक्ष प्लस 4 या एकसची साड़ बजल ली एकसप्लस आहे त्या सड़्यला गेलेवर minus त्याहरूरं का दिसेल minus x plus 2y equal to 4 याल एक्वेशन नंबर 2nd मनल अतर जार दोनी एक्वेशन पाईले तुम्ही तर यामदे y चो कोई पिशंट सेम जिसता है 2y 2y आनि येकल माइनस साहिन है येकल प्लस साहिन है त्यामा होतिया दोग अची एडिशन करदो एडिंग एक्वेशन 1 and 2 वीगेट कायम होन जाएं बगा तर एडिशन के लें अंदर इतो दोनी एक्वेशन लिले में 2x-2y equal to 8 plus minus x plus 2y equal to 4 या मदे 2x-x या दोग अनन वेगवेगवेशायन है असले महाँ दोगशन ची सब्टरेक्शन होनार 2x मादुने x गेला x रायला आनि हा 2y ला 2y cancel कारें की दोग अनन वेगवेगवेशायन है तोसा 8 plus 4 equal to 12 X ची value आली 12 ही जी value आली लिली आहे मी equation number second मदे put करतो put X equal to 12 in equation number second equation second आती लिए उन्गियो minus X plus 2Y equal to 4 त्या पत दतीने X ची value त्या मदे टाकली minus आहेता सच X value 12 plus 2Y equal to 4 हाँ minus 12 त्या side लगे लेवर plus 12 मंज़का यहना 2Y आहेता सच equal to 4 plus 12 4 plus 12 equal to 16 2Y equal to 16 हाट to multiply आहे त्या side लगे लेवर divide कादी cell Y equal to 16 upon 2 therefore Y equal to 8 X आनी Y ची value आली 12 आनी 8 हाते ही 12 आनी 8 value आले नंतरा अप्ला length आनी breadth या दो गन ची value फाइंड आउट करना गर जेजा है त्यामों मी X आनी Y ची value या दो गन मदे put करतो बगा length आपर rectangle इक्वाल टू काया लो 2X plus Y plus 8 या मदे value पूट करतो 2 इंटू X ची value काया ले लिया है 12 plus 8 plus 8 Y ची value 8 2X 12 इक्वाल टू 24 plus 8 plus 8 24 plus 8 plus 8 इक्वाल टू 40 यूनिट्स तो सद ब्रीट ब्रीट कायो ती 2 आए त्यामों धे value पूट के लिद गाया ना 2X 8 इक्वाल टू 16 यूनिट्स या पद्दत इन length आनी breadth भेटला ता आप या perimeter of rectangle perimeter of rectangle सा formula माहित या इक्वाल टू काया 2 into the bracket length in length plus breadth या मदे value पूट कर तो length आ ले लिया है 40 या नी breadth आ है 16 2 into 40 plus 16 equal to 40 plus 16 equal to 56 2 into 56 equal to 112 units तसस आप त्याला area of rectangle find out का रहे चाहे area of rectangle चा फोर्मिला का length into breadth length value 40 breadth value 16 ती value पूट के लिए लिए 14 into 16 16 0 0 16 4 the 640 therefore area of rectangle equal to 640 square units या पत दतीने आपन हे example solve के लगा काय होता rectangle दिला होता length आनी breadth compare के लिए देक में कनना त्या और दोन उक्वेशन फ्रम केली दोन उक्वेशन फोर्म केला नंतर त्या दो गन म Ry सोपिक्टिशन्ट स्मता त्या दो one च एडिशन केली एडिशन केली एकुछ व्याड्य मैं ц're all right which means तेल यह बंदया। अबडें, नंत्र अबर लीट, अबडें रन्त नीजा का से सीवेलु get. age of the father and add it to the age of his son the sum is 95 find their present ages अपला आता हिता दो गंची present ages find out करा है तो condition दी ले दी आपला first condition काया है sum of father's age and twice the age of his son is 70 if we double the age of the father and add it to the age of his son is the sum is 95 अपला प्याओ आपला त्या दो गंची present age find out करा है त्या सट्या तमी सपोज करतो present age of father x मानतो आणी present age of son बगातरी तमी मानला present age of father be x years and present age of his son be y years सपोज केला मंग त्या औरन बाइ first condition first condition काया होती the sum of father's age father's age काया है x and twice the age of his son twice मांजे या चाडबल 2y equal to कीती है 70 मांजे चाड़नार equation x plus 2y equal to 70 equation number first and by second condition second condition काया है बगा if we double the age of father मंजे father's age x मानले ले त्या डबल के ले था 2x आनि add it to the his son मांजे 2x plus y equal to 95 2x plus y equal to 95 बगा डबल केला father's age त्या मादे son's age add केला इक्वाल to 95 equation number second आदा हे equation माला solve कर रहे चाहे कोंते ये का method ने आपन solve करूँ शोकतो या साठी मी grammar soul सा यूज करतो मंकाया करतो आपन grammar soul मादे comparing with equation compare करतो a1 x plus b1 y equal to c1 and a2 x plus b2 y equal to c2 या equation बर-बर आपने compare करतो त्या और फर्स्ट equation जर या बर-बर compare केला तर a1 ची value काये इता बगा x चा coefficient काये दिसतना है मंजे 1 आए तसच b1 equal to 2 आणि c1 equal to 70 तसच a2 a2 ची value काये 2 b2 b2 ची value y चा coefficient दूस्रे equation मदे 1 आणि c2 ची value constant term 95 या पद्दतिने आपन लिए उनगे तला ता आपले आल find out काय का रहे चाहे d ची value find out का रहे चाहे फार्मिला माहे ते a1 b1 a2 b2 या मदे value put करतो a1 ची value 1 b1 ची value 2 1 2 2 1 मंगे या मदे आता काय करतो आपन cross multiplication 1 into 1 minus 2 into 2 equal to का रहे चाहे नार 1 into 1 इता 1 minus 2 into 2 का रहे चाहे नार 4 equal to 1 minus 4 equal to का रहे माइनस 3 d ची value आली minus 3 आता आप तेला d x ची value find out कराई चाहे मंजे काय करना रहता है तो x चे coefficient जाहे a1 आनी a2 ते eliminate कराई चाहे d मद ले आंते आज आगर का ले चाहे c1 आनी c2 c1 c2 b1 b2 आहे ता सच मंग मला सांगा c1 c2 c1 c2 ची value का आहे 70 95 आनी b1 b2 b1 b2 ची value का आहे 2 1 या मद वैल्यू पूट के लिए आता cross multiplication 70 into 1 minus 95 into 2 बरे मंग सांगा 70 into 1 का आनार 70 minus 95 into 2 equal to 190 आता 190 मद वैल्यू 70 सब्ट्रेक के लिए तका यानर 120 मोट या नमबर सा साइन minus dx ची value आली minus 120 तसा ता दा dy च value find out कराएचे आपलाल dy च value find out करता ना d मद लेका है y च कोई coefficient इलिमनेट कराएचे तया आज आगे और c1 c2 लेएचे मंज़े a1 a2 आहे तसा दानत्या b1 b2 चाजा आगे रखाए c1 c2 आता a1 a2 च value अपलाल महेती a1 a2 च value का आहे 1 2 आनि c1 c2 च value का आहे 70 आनि 95 आता परत का है cross multiplication मंग सांगा का यानर 1 into 95 minus 2 into 70 equal to का है 95 into 1 मंज़े का है 95 minus 2 into 70 मंज़े की ती आनर बर 140 आनि 140 मातो 95 सब्ट्रेक के लिए और 45 मोटे नमबर सो साइन minus d y च value का आली minus 45 बगा अपलाल तिनी value में आले d च value में आली minus 3 dx च value में आली minus 120 and d y च value में आली minus 45 या तीनी value में आले नंतर आपलाल में तिया है x च value आपन के शपहें डाउट करतो dx upon d dx dx च value minus 120 divided by minus 3 minus minus 1 plus 3 ने भाग दिलेवर 40 नर तो सच वाई च value का है d y upon d में आली minus 45 divided by minus 3 में आले नर 15 अता या value आले नंतर बंजस का है present age of therefore present age of father be 40 years and present age of his son is 15 years बगा आपनी तका आए खेला तर पाइलें दी x आनी y मानूंगे तले फादर चाहेज x आनी son चाहेज y मानला त्यान अनतर बंजस कंडिशन x plus 2y equal to 7d दूस्ते कंडिशन नसर 2x plus y equal to 95 यह दोन इक्वेशन आले ते दोन इक्वेशन मीं क्रेमर सुन ने solve कराई चाहेज बगितला क्रेमर सुन साथे आपन ते कंपेर केले एक्वेशन a1 x plus b1 y equal to c1 आनी a2 x plus b2 y equal to c2 बर बर त्यान अनतर आपन d dx आनी dy यह आच्या value find out केला त्या आपनल में आल माइनस 3 120 आनी माइनस 45 त्यान अनतर x च्या value dx आपन दी मंज़स का आली 40 y च्या value dy y upon d equal to 15 आला therefore present age of a father is 40 years and present age of his son is 15 years आप ललाता third fourth example पाइचा है fourth example का आए बगा the denominator of a fraction is four more than twice its numerator बंज़े denominator of a fraction हाँ 4 ने जासता है twice its numerator denominator becomes 12 times the numerator if both the numerator and denominator are reduced by 6 find a fraction आपल त्यावरूं fraction find out का रहाई जाए दोन condition दिले ले आए त्यावरूं माला fraction find out का रहाई जाए supporter fraction x upon y आसिल मंज़े numerator x and denominator y आसिल तर काई तर बागा fourth example मी solve करतो suppose the fraction equal to x upon y मंज़े जाए नुमरेटर का आसिल वर नुमरेटर एक्स नुमरेटर मंज़े वर्च अपाट and denominator equal to y तर by first condition काई लिता इन बर मला by first condition बगा first line मज़े first condition दिले लिया आए काई the denominator of a fraction denominator of a fraction मंज़े जाए y equal to काई 4 more than twice its numerator 4 more than 4 ने जास्त काई पेक्सा twice its numerator numerator x होता तर डबल के लिए तर पेक्सा 4 ने जास्त आए denominator आता हाँ 2x प्लस आ है त्या side लगे ले और minus equation काई दिसल minus 2x हाँ प्लस आ है y plus y equal to 4 याला equation number first month आता by second condition प्लस आपन by second condition चाधी आपलेला काई मानता यत्ते की numerator अन denominator या दोगन मदून 6 reduce करा मंज़े आपलेल new numerator अनी denominator में उन जातील new numerator काई में जर आपन 6 सब्ट्रेक के लातर x minus 6 and new denominator काय में होन जाएं new denominator में होन जाएं y-6 अथा आपन 6 तर subtract के लिए या दोगन मदून अथा by second condition वरूं काय सांगता है थे ज़र आपन 6 subtract करता होत तो आपने लखाय में रता है denominator जो आहे new denominator आहे मझे y-6 हाँ denominator becomes 12 times the numerator numerator चा 12 times 12 into x-6 numerator चा 12 times denominator में आला था 12 आतमादे multiply करतो y-6 आहे था 12x-12 12 into 6 का एना 72 आता मिस side change करतो हाँ minus 72 या side ला ले और plus आनि हाँ plus y या side ला ले और minus काय दिसे लापने ला 72 minus 6 equal to 12x minus y बगा plus y होता या side ला sign आसते था plus y त्या side लगे ले और minus आनि हाँ minus 72 या side ला ले और plus 72 minus 6 equal to काय आनार 66 equal to 12x minus y याला equation number second मन्त फर्स्ट equation काय ले और ले होता बगा minus 2x plus y equal to 4 है आपला फर्स्ट equation होता अता जर ये दोनी equation तुमी पाईले तर या दोनी equation में ते काय लग्षा तेते होता है तो माला y चे कोई पिशंट सेम आहे त्यामा या दोनी ची एडिशन करता हो कारणके दोना वेग वेगड़े साहिन आहे त्यामा दें equation 1 and 2 we get 1st आनी 2nd add जर केला 1st equation काया है minus 2x plus y equal to 4 तेमा दे add कराई चाहे second equation 12x minus y equal to 66 या दोनी चे एडिशन करता है minus 2x plus 12x या दोनी वेग़े साहिन आहे त्यामा तेमा दोनी subtraction 10x कारें की मोटे नमबर साइन प्लस आसले मोग प्लस आनी minus 2y plus 2y एक में करना cancel equal to 66 plus 4 equal to 70 आता हाट 10 multiply आहे x कोई पिशन्ट आहे मनटले और multiply आहे त्या साइड लगे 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 दिवाइड therefore x equal to काय में होन जाएन अपलेला बगा x equal to में होन जाएन 70 upon 10 कारण की 10 हाँ multiply होता तर्या साइड लगे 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 रिवाइड गे लगा x equal to काय में हाला 7 x equal to 7 में हाली ही value आहे put x equal to 7 इन equation first equation first काय सुट्स प्लस y minus 2x plus y equal to 4 यह equation मते put करतो मंझस का था सेल मायनस 2 इन्टो 7 पלस y equal to 4 मायनस 2 इन्टो 7 मंझस का यह मायनस 14 plus y equal to 4 मायनस 14 त्या साइड लगे लेवर पलस y equal to का था सेल 4 plus 14 therefore y equal to का 450 मंझस 18 therefore given fraction is का x upon y x ची बैल ले अपले महें अधिए है 7 आनि Y 12 लुकाली 18 बंजे 7 आपन 18 हा अपला fraction आशेल बग आपन काय केलत है X आपन Y हाप fraction मानला ओता तो ते आपन नूमरेटर X और देनॉमरेटर Y फर्स्ट कंडिशन आशे उती कि देनॉमरेटर हाफ 4 ने जासता है या दोनी एक्वेशन मादे जर्बग इतला तर्स्ट कि देनॉमरेटर हाफ या दोनी एक्वेशन मादे जर्बग इतला तर Y चो कोईशन सेम हाथ तो तेमों या दो गनचे एडिशन करूँन Y लावाए कैनसल केला आण त्या ओरूं X ची वैल्यू फाइंड आउट केली X ची वैल्यू आले नंतर ती वैल्यू एका एक्वेशन मादे पूट केली फर्स्ट इक्वेशन मदे पूट के लेन अंतर y ची वैल्यू 18 आली आनि त्या और मा अपलेला तो फ्रेक्शन में आला x upon y equal to 7 upon 18 अथा अपलेला अथा पूडचा ये जर एक्जांपल बागाईचा धाला तर पाच्वा एक्जांपल बागा टू टू टाइपस ओब बॉक्से A, B, R to be placed in a truck having capacity of 10 तंस आता 10 तंस मंज़े किती किलोग्रेम रही आपलेला फस्टर मा एक्वाइचा पाईचाए 1 किलोग्रेम टू ले घिलोग्रेम तर बागा वन टू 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 अश्ता था थाउजन किलोग्रेम तर मंग देर फोर याउरू न माला खाली थाईटा इन 10 त 10 तन इक्वल टू किती 10 तन इक्वल टू 10,000 किलो ग्रैम है लग्षा ठ्थ्या ओंगता हिता 10 तन्स दि ले ले आहे दोनी बॉक्स है त्या ट्रक ची यापिसेटी 10 तन्स आहे वेन 150 बॉक्स आप टाइप A and 100 बॉक्स आप टॉडड़ इस द्रक जन्ने आर ये जहाय है ट्रकिश घड्वेट फेर सेती 10 तन्स पर्न हूं जाता है वेन 260 बॉक्स. का अट्रइब आप टाइप B, so that it is fully loaded, find the weight of each type of boxes, मगाता मला, टाइप A आणि टाइप B या बोक्सेश च वेट काड़ाई चे, प्रत्यक बोक्स च वेट मला, महीती पाई, त्या साथी मी, मानूंगे तो, फर्स्टर बागा, फिफ्ट एक्जाम्पल आप लाए, अपने, सपोर्ट्ज, the weight of box of type A is x kilogram, one box of type A is x kilogram, and the weight of one box of type B is y kilogram, the capacity of truck is, किती आए, 10 tons मन्जच किती बर, आतास सांगितल, 10,000 kg याउडी capacity आहे, तर पाईला कंडिशन नुसर, आता आपन पाईलेंदी काय करता हो, पाईला कंडिशन नुसर, काय करता हो तापन, तर आता 150 box of type A, आने 100 box of type B, यह लोड करता हो ट्रक मादें, जेने करून त्या ट्रक ची कैपिसेटी फुल होता है, मन्जच काया था, 150 box चे वेट किती आएल, टाइप A च, तर एका box चे वेट एक्स आएल, तर 150 box चे वेट, 150X, आने 100 box चे वेट, बी आटाइप च, बी आटाइप चे वेट किती आहे, एका box Y, तर 100 box चे काया थेल, 100 Y, तर और न बाई, फर्स्ट कंडिशन, 150X, प्लस, 100 Y, 150 box A टाइप चे, आने 100 B टाइप चे बाउक्स आपन टाकता होत, इक्वल टु काया, 10,000, इक्वल टु 10,000, आता या मदे, आपले लकाजी सता है, 150 X, प्लस, 100 Y, इक्वल टु 10,000, या सगयन ना, 50 ने भाग जाता है, त्या मदे, 50 ने भाग देतो याला, डिवाइड बाई, 50, 15 divided के लिएवर 150 ला 15 divided के लिएवर का यनार 3X plus 100 ला 15 divided के लिएवर का यनार 2Y equal to 10,000 ला 15 divided के लिएवर 200 equation number first त्यानंतर राता by second condition second condition चावेज काय करना रहो ता पन बगा second condition काय दिले लिए आप ला 260 टाइप ओब बॉक्स एया एंड 40 बॉक्स आप टाइप भी आप लाल टाकाई चाहे था था 260 बॉक्स तो वेट काया चाहिल 260 X कारण की ते टाइप A चाहे था आनि टाइप B चे 40 बॉक्स आए त्यामों 40 Y equal to काय अनार बर 10,000 परत कारण की ती ट्रप फुली लोड होता है मैंजे 10,000 किलोग्राम फुल लोड होता है अधा इता या और उन परत काय दिसाता है 260 X plus 40 Y equal to 10,000 या सब आनना 20 ने डिवाइड करू कारण की 20 ने भाग जाता है divide by 20 20 निवाइड के ले अना अना तर काय दिसेल बर है 20 निवाइड के ले तर 13 X plus पुड़ याला 20 निवाइड के ले वर 2 Y equal to 10,000 ला 20 निवाइड के ले वर काय आनार बर 500 याला equation number मी किती बनतो second आता फर्स्ट आनि second जर दोनी equation पाई ले तुम्ही तर y चे coefficient तुमाला same दी सता है त्या मों मी काय करतो subtraction कारण की y चे coefficient ला same sign दी सता है subtracting subtracting equation first from second second मदून first equation subtract करतो second काया है equation 13x plus 2y equal to 500 आनी first equation काया है 3x plus 2y equal to 200 या दो गणची subtraction करता ना काय कराई चाहे है लक्षाद गया second equation चे sign change करतो सगे अनना plus sign आहे सगे अनना होनार minus sign आता पुड़ो काया 13x minus 3x equal to काया नार 10x 2y ला 2y cancel कारें की plus 2y minus 2y है एक में कानना cancel 500 minus 200 equal to काय 300 आता 10 हा मल्टिप्लाया हे त्या साइड लगे लेवर divide x equal to काया नार 300 divided by 10 या एक जिरो ला एक जिरो cancel therefore x equal to काया 30 kg मंजे एक box of type A या चे एका box चे वेट आसे 30 kg आता आता आला second मंजे BR या टाइप चे बाक्स चे वेट फाइंड आउट कारें जा आ हे त्या साथी मी equation 1 मदे x equal to 30 ही value put कर दो put x equal to 30 in equation first equation first काया होता आपला तर एक्वेशन फर्स्ट होता 3x plus 2y equal to 200 मंगा तर या मदे value put कर दो 3 into 2 3 into x x चे value काया 30 plus 2y equal to 200 हा 3 into 30 equal to काया नार 90 plus 2y equal to 200 90 प्लस आहे त्या साइड लगे लेवर minus काय दिसल 2y equal to 200 minus 90 therefore 2y equal to 200 minus 90 110 हाँ तू मल्टिप्ला आहे त्या साइड लगे लेवर divide 110 upon 2 therefore y equal to काया नार 55 kg therefore काया नार आपन the weight of आपला एंसर ली तो है तापन the weight of one box of type A is काय 30 kg and the weight of one box of type of type B is किती 55 kg तर आपन सावव एक्जामपल वगू होट स्कोश्चन आहे हा out of 1900 km we shall travel some distance by bus and some distance by aeroplane bus travel with average speed 60 km per hour and average speed of aeroplane is 700 km is 700 km per hour full stop it takes 5 hours to complete the journey find the distance we shall travel by bus अथा आप लल सांग इतले काये total distance किते आहे 1900 आपने तो दोन प्रकार चाट्रावल ने ट्रैवलिंग करजा है फर्स्ट बन्जे बस आनन्दर aeroplane bus चा स्पेड आहे 60 km per hour आपने आपने एक्जामपले स्पेड आहे 700 km per hour आपने तो आपने एक्जामपलेट कारने शाटी distance from bus is x km and he travel distance from aeroplane is y km जरा समानल तर तन total distance किते ट्रैवल के लिला है total distance जैने 1900 km ट्रैवल के लिला है त्याहरन बाई फर्स्ट कंडिशन नुसार equation का इन बाई फर्स्ट कंडिशन x plus y equal to 1900 distance travel by bus plus distance travel by aeroplane equal to total distance equal to 1900 equation number first फर्स्ट एक्वेशन आले नंतरा ता second equation सटे आप्टाला speed दी ले ले ता average speed दी ले बस था 60 km पर हावर आप्टाला फॉर्मिला एक फॉर्मिल माई थे we know that time equal to distance आता मी ता टाइम का काड़ता है तरा त्या पूर्ण टोटल जर्नी complete होईला त्याला 5 hours लागता है मनुन आप्टाल टाइम काड़ना खुब गर जे चाहा है ता distance आपन मान ले ले थे x आणी speed पन माहिते आए मं distance आपन speed या औरून आप्टाला बस चा आणी aeroplane चा time find out करता है टाइम टेकन ट्रेवल डिस्टन्स फ्रों बस इक्वल टू डिस्टन्स बस ने ट्रेवल के लिए ट्रेवल डिस्टन्स x divided by ट्रेशा स्पीड 60 होवर्स x आपन 60 तास आप्टाल टू ट्रेवल डिस्टन्स फ्रों एरो प्लेट टू एरो प्लेट टी fact डिस्टन्स र्यवल केले y किलों आनी ट्रेशा स्पीड केर आए 700 किलों माश्वर्स으니까 किते है जहाहन्म प्लस y अपॉन 700 इकुवल टु 5 यह साथ यह तमी क्रोस मुल्टिप्लिकेशन करूंगे तो मंज़े 700 इंटु x फ्लस 60y डिवाइड बाई 60 इंटु 700 इकुवल टु 5 हा 60 इंटु 700 डिवाइड आए ते यह साथ लागे लावर मुल्टिप्लाई मंज़े काय दिवाइड अपुलेला 700 x फ्लस 60y इकुवल टु 5 इंटु 60 इंटु 700 हाता यहाला काई गर तो मिस्ता ग्याना 20 डिवाइड करूंगे तो कारण के 20 भाग जाता है डिवाइड बाई 20 20 डिवाइड के लिया नंतर काई इसेल इकुवेशन बागा 700 x आपॉन 20 प्लस 60y आपॉन 20 इकुवल टु 700 इंटु 60 इंटु 5 डिवाइड बाई 20 काई उन जाइन एका 0 लेक 0 कैंसल त्या औरुन 2 ने भाग दिला तो 35x प्लस 3y इकुवल टु या 20 ने याला 60 इल डिवाइड के लिवाइड के लिवाइड बागा 21 जा 20 23 जा 60 मैं जी तका्य अनर बाई 700 इंटु 3 इंटु 5 या उरुन ची इक्वेशन का सदी सेल आपलेला 35x प्लस 3y इकुवल टु 10,500 है इक्वेशन नमबर सेकंडाल आता हे इक्वेशन सेकंडाल फिस्ट इक्वेशन आपलेल माहे त्या आहे फिस्ट इक्वेशन काय अपले X plus Y equal to 1,900 में ही तली होन गे तो आदी X plus Y equal to 1,900 है equation number first आए हे जर दोनी equation आपले हल सौल कराई चास्तिल जर मी elimination में तरने जाए चाजा जाल तर मी तो Y चा कोई efficient सेम कर तो मी त्या साथ ही multiply equation 1 by 3 equation 1 ला 3 ने multiply केले तो ही तकाई दिसल 3X plus 3Y equal to 3 into 1,900 बन्जच काई 3X plus 3Y equal to 5,700 कारण की 19,03 जा 57 आनी हे 2,0 पूर चे 3X plus 3Y equal to 5,700 equation number third आता equation number third आल equation number second में ही त्या है या दोगान में दे Y चा कोई efficient सेम दिसता है अन दोगान ना सेम साइन दिसता है त्यामों या दोगान ची मी subtraction कर तो subtracting equation third from second 35X plus 3Y equal to 10,500 minus 3X plus 3Y equal to 5,700 subtraction करताना आपण खालील equation चे sign change करतो सगयना plus sign आहे जगयना minus sign आले इता काई हुन जाएन आता 35X minus 3X equal to 32X 3Y ला 3Y काई हुन जाएन cancel 10,500 मद उन 5,700 सब्ट्राक के ले तर रहतात काई 4,800 आता हा 32 multiply आहे त्या side लागे लेवर divide काई दिसेल X equal to 4,800 divided by 32 या दोगान ना पन 16 ने भाग जातो 16 चापाड आता ता 32,8 त्यामा सोल तुने 32,6 तरिक 8,20 तका एनार X equal to 300 divided by 2 therefore या औरुन परत काई 2 ने डिवाइड केला तर X ची value काई X ची value काई 150 km या औरुन X ची value आली मंज़ distance traveling bus आला distance travel by bus is 150 km जर आपलाला एरोप्लेन चाविचारला तर आपन फर्स्ट एक्वेशन मदे value पूट केली आस्थी आन त्या औरुन आपन एरोप्लेन ची पन मंज़ Y ची value find out केली आस्थी पन आत्ता सद्ध आपलाला फक्त bus च विचारला त्यामा मी distance travel by bus is 150 km है आपला एंसर धाला या पद्धतिने आपन प्रेक्टिस सेट 1.5 बगितला त्यास पद्धतिने आपन पूर्ण linear equation इंटू वेरेबल या मदे फर्स्ट एक्जरसाइज ही elimination method आण substitution method ची होती त्यान अन्तर graphical method पाई ली graphical method ची exercise बगितली त्यान अन्तर आपन kramar school determinant method पाई ली determinant method ने example solve करताना easy पद्धत होती त्यान अन्तर fourth मजे आपन equation reducible in pair of linear equation in two variable पाई लानी last मजे application of linear equation simultaneous equation पाई लानी practice set पाई ला आथ आप तुम्ही problem set सोड़ो ना रहाथ problem set मजे तुम्हाला काई अडचन ये ता तर तुम्ही मला विचार ना रहत thank you so much